अगर आप किसी काम को करने से पहले, किसी काम को शुरू करने से पहले उसके परिणाम के बारे में सोचने लगेंगे तो काम सही नहीं होगा। इसलिए पहले पूरी कोशिश करें, उस काम को शुरू करें, उस काम का अंत करें। इसके बाद आप परिणाम के बारे में सोचना शुरू करें कि हमने जो किया है उसका रिजल्ट क्या मिलेगा। अगर आप इस तरीके से ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे तो सफलता शीघ्र मिल जाएगी और जो काम आप कर रहे हैं उसमें आप सफल भी हो जाएंगे, इसका अधिक चांस होगा। लेकिन काम शुरू करने से पहले ही अगर आप उसके परिणाम के बारे में सोचने लगेंगे तो शायद वो काम कभी शुरू ही ना हो पाए। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है, कर्म किए जा, फल की इच्छा मत कर तू इंसान, जैसा कर्म करेगा वैसा फल देगा भगवान। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं गीता में कि कर्म प्रधान बनिए तो आपको इस कलयुग में मैं सफल बना दूंगा। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं साप्ताहिक राशिफल की। ये साप्ताहिक राशिफल आपको बताएगा आपके आने वाले सात दिनों का हाल, भगवान ने क्या लिखा है आपकी ज़िंदगी में, क्या कुछ हो सकता है, क्या अच्छा क्या बुरा आपके साथ, आपके परिवार के साथ, आपके अपनों के साथ। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें और ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। अब बात करते हैं आपकी राशि की। अब हम बात करेंगे राशि चक्र की दूसरी राशि वृषभ राशि की। आठ तारीख को आप अपने समय को अपनों के बीच में बिताएंगे। आप, आप में सहनशीलता कूट कूट कर भरी होगी, विरोधी कमजोर पड़ते नजर आएंगे, शत्रु भागता हुआ नजर आएगा, शत्रु आपसे माफी मांगेगा। दिन पूरी तरीके से अच्छा बीतने वाला है। नौ और दस तारीख को किसी समस्या और पर शांतिपूर्ण तरीके से आप सोचेंगे और समस्या का हल निकल जाएगा। भाग्य का साथ मिलेगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, किसी रिश्तेदार या नातेदार से संबंधित कोई शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। ग्यारह, बारह, तेरह को बच्चों और पत्नी की विशेष मांग पर आप किसी इलेक्ट्रॉनिक वस्तु की खरीदारी कर सकते हैं, मोबाइल खरीद सकते हैं, लैपटॉप खरीद सकते हैं, घर में वॉशिंग मशीन खरीद सकते हैं, मतलब घर की जो ज़रूरत का सामान हो या पुरानी चीज़ को बदल कर नई चीज़ ले आएँ, अपडेट हो सकते हैं आप। काम के प्रति संतुष्टि बनी रहेगी, निजी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पैसों का जुगाड़ कर लेंगे। चौदह पंद्रह तारीख को किसी बात को लेकर अधिकारियों से, सीनियर से या घर के बड़े बुजुर्गों से या पास पड़ोस के बड़े बुजुर्गों से थोड़ी कहा सुनी हो सकती है। इस सप्ताह में आपको कुछ विपरीत परिस्थितियों का भी सामना करना पड़ेगा। आपके चलते हुए कामों में बाधा उत्पन्न होगी, जिस कारण आप थोड़े से टेंशन में आ सकते हैं। सप्ताह के उत्तरार्ध में आपको अपने रुके हुए कार्यों में सफलता मिलेगी। इस सप्ताह में आपको अत्यधिक परिश्रम करना पड़ेगा। आपका मन थोड़ा सा अशांत रहेगा वृषभ राशि वालों। परिवार में कुछ बातों को लेकर पत्नी और बच्चों से मनमुटाव हो सकता है, बहसबाजी हो सकती है। चाहकर भी सप्ताह में आप काम में थोड़ी सी रुकावट देखेंगे। यह सप्ताह आपको अपने व्यवहार और वाणी पर संयम रखना होगा। आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियाँ खड़ी होंगी जहाँ पर आपको बहुत संयम से काम लेना होगा। इस सप्ताह में किसी अज्ञात व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है, जिससे के साथ मिलकर आप कोई भविष्य की योजना बना सकते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए यह सप्ताह सामान्य लाभ और उन्नतिदायक है। इस सप्ताह में आपको अपने कामकाज के सिलसिले में थोड़ी भागदौड़ करनी पड़ सकती है। नौकरी पेशा लोगों का पर कामकाज का अतिरिक्त बोझ होगा। कार्य क्षेत्र में सीनियर और जूनियर से वो सहयोग नहीं मिलेगा जो आपको मिलना चाहिए। कामकाज के सिलसिले में लंबी और छोटी दूरी की यात्राएँ करनी पड़ सकती हैं। निजी जीवन में छोटे मोटे विवाद अपने ही लोगों से हो सकते हैं। पारिवारिक विवाद या रिश्तेदारों से विवाद या दोस्ती यारी में जो छोटा मोटा विवाद है, उसमें टकराव की स्थिति ना पैदा हो, लड़ाई झगड़े की स्थिति ना पैदा हो, बात खींचकर लंबे आगे ना जाए, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप अपनी गलती दूसरे पर मत थोपिए, अपनी गलती को स्वीकार करिए सप्ताह में और दूसरों की बातों की, दूसरों के कामों की कद्र भी करिए। सप्ताह के मध्य में छोटे भाई बहन के साथ किसी बात को लेकर मतभेद होने की आशंका है। इस दौरान माता पिता से अपेक्षाकृत सहयोग न मिल पाने के कारण मन दुखी रहेगा। घर के बाहर लोगों के साथ आपका व्यवहार सही नहीं होगा। आपकी प्रतिष्ठा, आपकी इज्जत में थोड़ी सी कमी देखने को मिलेगी। व्यवसाय के लिए सप्ताह के पूर्वार्ध के मुकाबले उत्तरार्ध ज़्यादा शुभकारी रहेगा, फलदायी रहेगा। इस दौरान कामकाज के सिलसिले में की गई डील भविष्य में कोई बड़ा लाभ दे सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी वृषभ राशि जो वाले जो कर रहे हैं उन्हें मन चाहे परिणाम पाने के लिए अधिक परिश्रम करने की आवश्यकता होगी। प्रेम संबंध में सोच समझ कर कदम आगे बढ़ाएँ, किसी गलत रिश्ते में ना पड़ जाएँ। उतावलेपन में कोई ऐसी गलती ना कर बैठे जिससे आपको सामाजिक बदनामी झेलनी पड़े। सुखी वैवाहिक जीवन के लिए अपने व्यस्त जीवन को सही रूप से चलाने के लिए अपने लाइफ पार्टनर के साथ थोड़ा सा समय निकालें, अपने परिवार के लिए समय निकालें, उनकी भावनाओं की कद्र करें, बड़े बुजुर्गों की कद्र करें, तो सप्ताह और बेहतर हो जाएगा। आप इस पूरे सप्ताह में 69% यानी 70% तक शुभ परिणाम पा सकते हैं। छः नंबर आपके लिए लकी रहेगा। चमकता हुआ जैसे चांदी वाला कलर होता है, चमकता हुआ सुनहरा कलर, वो आपके लिए काफ़ी लकी रहेगा। प्रतिदिन सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करें, सुबह शाम मिलाकर करें या एक ही बार में करें, हनुमान जी के मंदिर जाकर करें या अपने घर में करें, शुद्ध होकर करें, सच्चे मन से करें, तो सात जन्मों के बुरे पाप तो नष्ट हो ही जाएंगे, इस जन्म के भी अनेक पाप नष्ट हो जाएंगे हनुमान जी की कृपा से। और अगर आप चाहते हैं कि आपका और अच्छा समय बीते ये सात दिनों में, तो भगवान सूर्य की उपासना भी साथ साथ आप कर सकते हैं। हनुमान जी और भगवान सूर्य को प्रसन्न रखिए इस सप्ताह, आपका कल्याण होगा, आपका सभी काम बन जाएगा। अगर आपके पास आपकी जन्म कुंडली नहीं है तो उसको बनवाइए, क्योंकि बिना जन्म कुंडली के आप अधूरे हैं। आप हमेशा ये पूछते हैं कि हम कब सफल होंगे, हमारी ज़िंदगी में अच्छे दिन कब आएंगे। तो ये अगर आपको जानना है तो अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए और जन्म कुंडली ही आपकी बताएगी कि आपके अच्छे दिन कब आएंगे। दिए गए नंबरों पर संपर्क करिए, अपनी अपॉइंटमेंट बुक करिए और अपने जीवन को अच्छा बनाइए अपनी कुंडली को जानकर, और सही उपाय भी करिए। सही उपाय भी हम बताएंगे, सही रत्न भी हम बताएंगे, सब कुछ हम बताएंगे, बस आपको मिलाना है फ़ोन दिए गए नंबरों पर। अब हम बात करते हैं उन पत्थर की जिन पत्थरों में इतना दम है। पत्थर वो भी था जो भगवान राम ने हाथ लगाया तो पानी में तैर गया था, ऐसे ही ये पत्थर आपकी डूबी हुई किस्मत को ऊपर ला सकता है। आइए जानते हैं कौन सा है वो नायाब पत्थर। आप में से अधिकतर लोग एक प्रश्न करते हैं कि हमारी किस्मत कब अच्छी होगी, कब हम सफल हो पाएंगे। इसका एक जवाब है, आपकी किस्मत अभी अच्छी हो सकती है तुरंत, लेकिन उसको अच्छा करने के लिए सबसे पहला कदम आपको उठाना पड़ेगा। अगर आप पैसा चाहते हैं, अगर आप नौकरी व्यापार में तरक्की चाहते हैं, परिवार में खुशहाली चाहते हैं, एक संपूर्ण जीवन को सुखी देखना चाहते हैं, तो आप ये पत्थर पहने। इस पत्थर का नाम है पायराइट और उसके साथ में है लाजवर्त। इन दो पत्थरों का कॉम्बिनेशन, इन दो पत्थरों का साथ आपके जीवन से अनेक कष्टों को मिटा देगा और माँ लक्ष्मी की कृपा को बरसा देगा। अब आप कहेंगे कि इन पत्थरों में इतनी ताकत है, क्या पत्थरों में वाकई ताकत होती है? क्या इन पत्थरों में इतनी ताकत है कि किसी इंसान की ज़िंदगी को ये संवार सकते हैं? तो मैं यही कहूँगा, भगवान श्री राम ने भी जब लंका पर चढ़ाई करनी थी तो पत्थरों को स्पर्श किया और वो पानी में तैर गए और नदी समुद्र को पार कर लिया। ऐसे ही आपकी जो किस्मत के पत्थर, आपकी जो किस्मत है जो पत्थर के रूप में डूबी हुई है, जब आप इन पत्थरों को पहनेंगे तो ये पत्थर आपकी किस्मत को तैरा देंगे। यकीन मानिए, पत्थरों में बहुत ताकत होती है। बस अगर वो पत्थर सही हैं, सही तरीके से उनकी पूजा पाठ की गई है, विधि विधान से आपको दिए गए हैं, ओरिजिनल हैं, तो उनमें वाकई में ताकत होती है। और हमारे पास इस बात का विशेष ख्याल रखा जाता है कि हम आपको उच्च क्वालिटी के पत्थर दें, समय पर दें, प्राण प्रतिष्ठित करके दें। तो आप भी अपनी डूबी हुई किस्मत को अगर फिर से तैराना चाहते हैं भगवान श्री राम के आशीर्वाद से, तो एल एट लिखकर भेज दीजिए। इन दो पत्थरों का कॉम्बिनेशन आपकी ज़िंदगी को खुशहाल भर कर देगा। और ये दोनों रत्न चांदी में मढ़े हुए अंगूठी या लॉकेट के रूप में आपको मिलेंगे। दस दस कैरेट का एक पत्थर होगा, कीमत है तीन हज़ार एक सौ रुपये। अभी फ़ोन करें, अभी ऑर्डर करें और भगवान श्री राम आपका कल्याण करेंगे।